तो दोस्तो अगर आप भी मेरी तरह एक online teacher हैं और आप भी online teaching करते हैं तो दोस्तो आप भी online teaching के लिए इस तरह का setup OBS में मुझसे करवा सकते हैं ठीक है और यहाँ पर दोस्तो मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर हमने कुछ इस तरह से भी setup किया हुआ है यानि कि जैसा क कि दोस्तो अभी आप यहाँ पर मेरी screen देख रहे हैं और मेरा face देख रहे हैं तो दोस्तो इस तरह की चीज़े हमने OBS में ही setting किया हुआ है यह सारी चीज़े करने में थोड़ा सा time लगता है अगर मैं इस पर detail में वीडियो बनाऊंगा तो दोस्तो वीडियो बहुत ही फोटो लगाते हैं लेकिन प्राब्लम यह हता है कि हमारा जो फोटो होता है उसमें जो है background है वो हम remove नहीं कर पाते हैं ठीक है फोटो का जो background है वो हम remove करना नहीं जानते हैं तो दोस्तो अगर आप भी thumbnail के उपर अपना photo लगाना चाहते हैं और आपको मालूम नहीं है कि आ सके तो सभी चीजें मैं आपको step by step guide करूंगा तो अगर आप जाना चाहते हैं सिखना चाहते हैं तो दोस्तो इस video पर लाज तक बने रहे देखते रहे और सिखते रहे तो चलिए दोस्तो बिना किसी देरी के video शुरू करते हैं लेकिन दोस्तो video शुरू करने से पहले मैं को बता दू मेरा नाम है राजीब और आप देखर अपना YouTube चैनल Creator Classroom तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो अभी मैं एक PPD बना रहा था ठीक है आप यहां देख सकते हैं कि मैं अभी एक PPD बना रहा हूं ठीक है मैं थोड़ा सा इसे fit कर लेता हूं कुछ इस तरह से ठीक है दोस्तो यह हमने theme design कर दिया है और अब मैं क्या करूंगा इसमें उनका एक photo लगा दूँगा बाकि चीज़े वह क्या करेंगे इसमें अपना content add कर लेंगे ठीक है इसमें हम अपना photo कैसे लगाएंगे तो जो नहीं जानते हैं जो इस चीज को नहीं जानते हैं जिन्होंने इ image रखा होगा उस folder में जाएंगे ठीक है तो मैंने recording वाले folder में रखा है तो मैं recording वाले folder में आ जाओंगा अब जैसे कि दोस्तो मुझे यह image लगानी है तो मैं इसे select करूंगा और यहां से मैं insert कर दूंगा तो दोस्तो यहां पे देख सकते हैं कि हमारा image insert हो चुका है लेकिन इसके पीछे जो है background लगा हुआ है तो दोस्तो आपको इस तरह से थामनेल के उपर अपनी photo नहीं लगानी है थामनेल के उपर photo लगाने से पहले आपको क्या करना होगा आपका जो image है आपका जो photo है उसका background रिमूब करना पड़ेगा तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि मै हमारा जो wavecam है वो यहां है इसलिए दोस्तो यह थोड़ा सा side में है इसलिए दोस्तो मुझे थोड़ा सा इधर जो है देखना पड़ रहा है ठीक है तो चलिए यह सारी चीजे भी बताना जरूरी होता है अपने audience को है ना चलिए बता दिया तो दोस्तो अब हमें क्या करना है यहां अपना photo लगाना है तो दोस्तो photo लगाने के लिए हम लोग क्या करेंगे पहले तो इससे minimize करेंगे यानि कि इस काम को पहले बंद करेंगे उसके बार दोस्तो अब हम लोग क्या करेंगे अपने laptop यह computer में Google Chrome open करेंगे जिस website के बारे में आप जानते हैं वो मैं नहीं बत मैं दोस्तो आपको कुछ ऐसी website बताऊंगा जहां से दोस्तो आप HD quality में download कर पाएंगे ठीक है और यहां से दोस्तो आप और भी चीजे कर सकते हैं ठीक है तो दोस्तो वीडियो परलास तक बने रही है Google open कर लेना है और Google open करने के बाद आपको यह टाइप करना है Adobe Firefly Background Remover ठीक description में भी बिल जाएगा तो दोस्तो लिंक पर क्लिक करके direct आप इस website पर आ सकते हैं ठीक है तो दोस्तो आप लिंक पर क्लिक करके इस website पर आ सकते हैं इस website पर आने के बाद दोस्तो इसका interface कुछ इस तरह से आपको दिखेगा उसके बाद दोस्तो आपको क्या करना है यहां पी आपके सामने यह इंटर फेस आजाएगा तो दोस्तो जब आपके सामने यह इंटर फेस आ जाएगा उसके बार आपको क्या करना है इस इंटर फेस को आपको हमेशा हमेशा के लिए desktop के उपर save करके रख लेना है ठीक है ताकि आपको बार बार गूगल ना करना पड़े ठीक है अगर आप छोटे-छोटे कमों को करने के लिए समय बचाएंगे तो दोस्तों आपका बहुत सारा समय बचेगा इसलिए दोस्तों आपको कहा करना है इस इंटरफेस को आपको कहा करना है desktop के उपर save कर लेना है उसके लिए आपको कहा करना होगा यहाँ पर दोस्तों थ्री डॉट दिया गया है अपको 3 डॉट के उपर क्लिक करना है उसके बाद दोस्तों यहां आपको एक option मिलेगा share यहां पर देखके लिखा हुआ है save and share आपको यहां आना है और दोस्तों यहां आपको एक option मिलेगा create shortcut तो दोस्तों आपको create shortcut के ओपर click कर लेना है और दोस्तों यहां check-tick लगा देना है और उसके बाद इस Hem ने क्यों किया है तो मैं आपको बता देता हूँ, यह हमारा create हो गया है, अब मैं इसे close कर देता हूँ, तो देखिए, पहले बार में हमने क्या क्या क्या, कि Google पे search किया, Adobe Firefly, तो दोस्तो हम उस website पे गये, और फिर हमारे सामने वो interface आया, लेकिन अगर हम इस तरह से एक वार यह shortcut, desktop के उपर create करक पड़ेगा, जब हम next time thumbnail बनाएंगे, तो हमें क्या करना होगा, बस यह जो हमारा shortcut है, इसके उपर मैं click कर दूँगा, और जैसे ही दोस्तो मैं इसके उपर click करूँगा, तो हमारे सामने वो जो है, वो जो हमारा interface था, वो हमारा direct open हो जाएगा, ठीक है, तो चलिए मैं इसके click करता हूँ, कोई google नहीं करना पड़ा, कहीं कुछ नहीं करना पड़ा, direct जो है, यह interface हमारे सामने आ गया, तो दोस्तो अपनी time को save करने के लिए, कुछ इस तरह से आप चीजें कर सकते हैं, तो यह आपका जो है, एक तरह से मान सकते हैं, कि आपका software बन गया, तीक है, उसके interface में आएंगे, इस website के उपर आएंगे, उसके बाद दोस्तो आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहां आपको यह option मिल जाएगा, remove background, आपको यहाँ क्लिक कर लेना है, उसके बाद दोस्तो आपको सामने यह interface आजाएगा, उसके बाद दोस्तो आपको क् background remove करना है, उस image को आप यहां से select करेंगे, और देन दोस्तो आपको open के उपर क्लिक करके, इस image को इस website के उपर upload कर देना है, ठीक है, और उसके बाद दोस्तो आपको थोड़ा सा wait करना है, और उसके बाद दोस्तो आप देखेंगे, कि आपका जो image है, उसका जो background है, वो remove हो है, उसके बाद दोस्तो यहां download का button है, आपको download के उपर क्लिक कर लेना है, और उसके बाद दोस्तो इसे save करके रख लेना है, ठीक है, तो इसे दोस्तो मैं save करके रख लेता हूँ, तो इनका जो folder है, उसे में मैं save करके रख लेता हूँ, ठीक है, तो इस तरह से दोस्तो हमने एक image का background remove कर दिया अगर आपको दूसरा image का background रिमूप करना है तो वापस से आपको background remove के ऊपर click करना है ये interface आजाएगा वापस से आपको प्लस icon पर click करना है जैसे ही यहाँ click करेंगे तो आप अपने pc में चले जाएंगे और उसके बाद दोस्तो जिस image का आपको background remove करना है उस image को आप यहां से select करेंगे और then open के उपर click करके उसका background remove कर लेंगे तो यह देखे थोड़ा सा wait करेंगे तो दोस्तो आप देखेंगे कि इसका जो background है वो remove हो चुका है तो दोस्तो इसातर से background remove कर लेंगे और उसके बाद download के उपर click करेंगे और download के उपर click करने के बाद यह हमारा download हो जाएगा चलए तो दोस्तो इसे मैं desktop पर save करके रख लेता हूँ लख लेता हूँ यह हमने save कर दिया तो इस तरह से आप image का background remove कर सकते हैं अगर आप Photoshop में thumbnail बनाते हैं तो दोस्तो इसे Photoshop में insert करवा सकते हैं अगर आप PPT में अपना thumbnail बनाते हैं तो इसमें अपना image insert करवा सकते हैं या तो दोस्तो अगर आप Canva से अपना thumbnail बनाते हैं तो Canva पर इसे upload करेंगे और उसके बाद दोस्तो आप इस image को thumbnail बनाने में यूज कर सकते हैं तो बस दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही I hope कि आज की इस वीडियो में मैंने आपको जूबी चीजे बताया है सिखाया है समझाया है आपको पसंद आया होगा दोस्तो अगर आपको ये वीडियो ये टुटोरियल पसंद आ है तो दोस्तो इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मुनबल बढ़ा है दोस्तो अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं